सो व्हाट्सअप गाइस, तो पहले आप इस वाली फोटो को देखिए। जब इसी फोटो को हम लोगों ने एडिट किया ना तो कुछ इस टाइप की कमाल की रिजल्ट देखने को मिला। और इस वीडियो के अंदर मैं आपको क्या बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने बैकग्राउंड को फुल एचडी चेंज कर सकते हैं। साथ ही गाइस आप अपने हेयर को भी एडिट करेंगे और अपने हेयर पे टैटू को भी ऐड करना मैं बताने वाला हूँ, कपड़े की कलर चेंज करना और फेस को स्मूथ करना। यानी कि गाइज मैंने एवरीथिंग जानकारी इस वीडियो के अंदर आप लोगों को दिया है। तो वीडियो को शुरू से लेकर अगर लास्ट तक आप देख लेते हैं तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट गाइज मैं आपको गारंटी देता हूं कि कुछ इस टाइप की कमाल की photo editing आप ऐसे चुटकियों में कर सकते हैं। तो चलिए गाइज वीडियो को शुरू कर लेते हैं।
सो, दोस्तों सबसे पहले आपको Snapseed ऐप को ओपन करके प्लस के आइकन पे गाइस आपको क्लिक करके आप अपनी फ़ोटो को यहाँ से सिलेक्ट कर लेना होगा। तो फिलहाल दोस्तों इसी फ़ोटो को हम लोग एडिट करने वाले हैं और आपका भाई वीडियो के शुरू में ही बता दे कि अगर आप ना इस वाले वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देख लेते हैं तो मैं आपको लिखित दे सकता हूं कि आप CB photo editing कर ही लेंगे, क्योंकि इस वीडियो के अंदर गाइस मैंने बहुत ही आसान तरीका और न्यू न्यू ट्रिक्स बताया है, तो जिन्हें फॉलो करके आप ओरिजिनल CB editing कर पाएंगे। तो सबसे पहले स्टेप में गाइस आप इस पेंसिल के आइकन पे क्लिक कीजिएगा। Then दोस्तों पेंसिल के आइकन पे आप लोगों को क्लिक कर लेने के बाद ऊपर साइड में ट्विन इमेज के ऑप्शंस पे क्लिक करना होगा। Then दोस्तों यहाँ पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ से इसकी ब्राइटनेस की वैल्यू को हम लोग इंक्रीज करेंगे। इसकी ब्राइटनेस की वैल्यू आप अपनी फ़ोटो के अकॉर्डिंग रखिएगा और नीचे आके इसकी कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू हम लोग थोड़ा सा डिक्रीज करेंगे और इसकी ना नीचे आके इसकी सैचुरेशन की वैल्यू हम लोग ऐसे डिक्रीज कर लेंगे गाइस, लगभग इतना। और इतना डिक्रीज कर लेने के बाद और नीचे आके ना इसकी अम्बाइंस की वैल्यू गाइज हम लोग ना ऐसे इसे भी हम लोग थोड़ा सा डिक्रीज करके माइनस छः या पाँच के करीब आप रखिएगा और नीचे आके इसकी शैडो की वैल्यू आप ऐसे इंक्रीज कर लीजिएगा। Then दोस्तों ये सारी सेटिंग आप लोगों को कर लेने के बाद सिंपल से नीचे साइड में राइट वाले आइकन पे क्लिक कर देना होगा। Then दोस्तों जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा तो ऊपर साइड में क्रॉस तीर के आइकन पे क्लिक करके व्यू एडिट के ऑप्शन और यहाँ पे ट्यून इमेज पे क्लिक करके गाइस ब्रश को ले लेंगे। साइज यहाँ से हम लोगों का हंड्रेड मिल जाएगा। फोटो को ऐसे आपको जूम करना होगा। Then दोस्तों जूम कर लेने के बाद आपको केवल अपनी स्क्रीन पे इस वाले इफेक्ट को ऐसे ड्रॉ करना होगा ब्रश को। तो आप अपने पूरे स्क्रीन पे गाइज इसे ऐसे ड्रॉ कर लीजिएगा और ड्रॉ करते ही आप ना देखेंगे कि आपका स्किन जो येलो टोन में था अब काफ़ी ज़्यादा वाइट टोन में आ जाएगी, जिससे हम लोग का ये वाला फोटो गाइज ना काफ़ी परफेक्ट तरीके से सीवी टाइप में कन्वर्ट होगा। तो ये स्टेप आप लाजमी कीजिएगा, तभी आप ना सीवी एडिट अच्छे तरीके से कर पाएंगे। तो मैं फटाफट से पूरे स्क्रीन पर ड्रॉ कर लेता हूँ, फिर आगे का प्रोसेस गाइज मैं आपको बताता हूँ। ऐसे ही न्यू न्यू टिप्स मैं बताता रहूँगा, तो वीडियो में बने रहिएगा गाइज।
No, I don't wanna waste what's left.
दोस्तों ऐसे आप लोगों को कर लेने के बाद नीचे साइड में राइट वाले आइकन पे क्लिक करके आपको यहाँ से बैक आना होगा।
और बैक आप जैसे ही गाइस आइएगा तो आफ्टर बिफोर आप अपनी फ़ोटो को देख सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक स्टेप आपको बता देता हूँ फेस को स्मूथ करने का, और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप फुल एचडी अपनी फेस को स्मूथ करेंगे। तो ये भी टिप्स देख लीजिएगा और लास्ट वाला जो मैं बताने वाला हूँ वो ज़रूर आप देखिएगा, नहीं तो आप एचडी में ना फेस स्मूथ नहीं कर पाएंगे। तो पेंसिल के आइकन पे क्लिक करेंगे और ऐसे नीचे साइड में गाइस चले आएंगे, पोर्ट्रेट वाले आइकन पे आपको क्लिक करना होगा और यहाँ से ना ऑटोमेटिक ये स्मूथ टू जो है सेलेक्ट कर लेगा। तो यहाँ पे कुछ सेटिंग को आप लोगों को अप्लाई करना होगा गाइस। तो इसकी ना फेस स्पॉटलाइट को ना आप लोग ऐसे ही रहने दीजिएगा और इसकी स्किन स्मूथनेस को हंड्रेड कर दीजिएगा ऐसे इंक्रीज करके, और सिंपल यहाँ से राइट क्लिक कर दीजिएगा। और राइट आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आफ्टर बिफोर आप अपनी फ़ोटो को देख सकते हैं। तो पेंसिल के आइकन पे अगेन क्लिक करेंगे और यहाँ से थोड़ा सा ऊपर आइएगा, यहाँ पे सिलेक्ट वाले पे गाइस क्लिक करके आप अपने स्किन को ऐसे सिलेक्ट करके यहाँ से इसकी ब्राइटनेस को इंक्रीज करके नीचे आके सैचुरेशन को डिक्रीज कर दीजिएगा। और आप ये प्रोसेस गाइस आप वहाँ वहाँ कीजिएगा जहाँ पे आपको ना आपको अपनी स्किन को ब्राइट मतलब वाइट और ब्राइट करना है। तो ये सारी सेटिंग कर लेने के बाद राइट क्लिक कर दीजिएगा और राइट आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस टाइप की कमाल की फ़ोटो आपकी देखने को मिलेगी। तो इसी वीडियो के अंदर आप अपने आपका भाई आपके अपने हेयर में ना टैटू को भी ऐड करना बताने वाला है, तो वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। तो सबसे पहले गाइस इस पेंसिल के आइकन पे हम लोग क्लिक करेंगे और ऐसे पूरा नीचे आएंगे, डबल एक्सपोजर के आइकन पे क्लिक करेंगे और प्लस के आइकन और प्लस के आइकन पे क्लिक कर लेने के बाद यहाँ से एक कलर पैनल को मैं ले लूँगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। गाइस कलर पैनल को लेने के बाद नीचे साइड में आपको थ्री ऑप्शंस मिलेंगे, तो बीच वाले पे क्लिक करके इसे आप यहाँ से सब्ट्रैक्ट कर दीजिएगा और नीचे साइड में राइट क्लिक कर लीजिएगा और ऊपर साइड में क्रॉस तीर के आइकन व्यू एडिट के ऑप्शन और यहाँ पे डबल एक्सपोजर पे क्लिक करके ब्रश को ले लीजिएगा। Then दोस्तों साइज को यहाँ से हंड्रेड करेंगे, फोटो को ऐसे आप जूम करेंगे और जूम कर लेने के बाद आप अपने कपड़े पे इसे ऐसे अच्छे तरीके से ड्रॉ कर लीजिएगा। गाइज आप इसे अगर आप अपने कपड़े पे नहीं ड्रॉ करना चाहते हैं तो ये स्टेप आप स्किप कर दीजिएगा, क्योंकि गाइज CB editing में मोस्ट होता है कि आप अपने कपड़े पे ना कलर को ऐड करें और उसमें कुछ चमक को भी ऐड करें। तो मैं फटाफट से ये प्रोसेस कर लेता हूँ।
Wastelands through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Guys आप अपने पूरे कपड़े पे इसे ड्रॉ कर लेने के बाद सिंपल से नीचे साइड में राइट वाले आइकन पे क्लिक करके आप यहाँ से बैक आ जाइएगा और बैक आने के बाद गाइज कुछ इस टाइप की आपकी फ़ोटो देखने को मिलेगी। तो गाइज इसके बाद मैं आपको बता दूं कि कैसे आप अपनी ना बैकग्राउंड को फुल एचडी चेंज कर सकते हैं, वो भी Snapseed ऐप में ही। तो गाइज ये तरीका आपको किसी ने नहीं बताया होगा, तो वीडियो को कहीं पर भी स्किप मत कीजिएगा। इससे पहले गाइज मैं अपने कपड़े में थोड़ा सा डिटेल्स को ऐड कर लेता हूँ। तो उसको ऐड करने के लिए गाइज इस पेंसिल के आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ऊपर आके सेलेक्ट वाले पे क्लिक करके गाइज ना आप अपने कपड़े पे ऐसे इसे सेलेक्ट कर लीजिएगा और ऐसे छोटा करके ना इसकी नीचे के इसकी ना स्ट्रक्चर की वैल्यू को हम लोग ऐसे इंक्रीज कर देंगे पूरा गाइज। आप इसे डिक्रीज भी कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे इंक्रीज करके इसकी कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू को गाइज ऐसे मैं बढ़ा दूंगा, जिससे आप अपने कपड़े के चमक को बढ़ा सकते हैं। CB editing में गाइज ये मोस्ट होता है, तो मैं इसकी कपड़े की चमक को इंक्रीज करता हूँ, सैचुरेशन को भी थोड़ा सा इंक्रीज करके इसके ना ब्राइटनेस को हम लोग थोड़ा सा डिक्रीज करके और राइट क्लिक कर देंगे। और यहाँ से ये प्रोसेस करते ही आपके कपड़े में काफ़ी अच्छी सी चमक आ जाएगी। तो क्या करेंगे गाइज, अब हम लोग बैकग्राउंड को चेंज करते हैं फुल एचडी। तो उसको करने के लिए पेंसिल के आइकन पे गाइज आप क्लिक कीजिएगा, नीचे आ जाइएगा, डबल एक्सपोजर के आइकन पे क्लिक करके प्लस के आइकन और यहाँ से इस वाले बैकग्राउंड को आप ले लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गाइज मिल जाएगा सारी चीज़ों का, तो वहाँ से इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसकी ओपेसिटी वाले आइकन पे आके ओपेसिटी को 100 करके नीचे साइड में राइट क्लिक कर लीजिएगा, ऊपर साइड में क्रॉस तीर के आइकन पे क्लिक करेंगे, व्यू डिट के ऑप्शन डबल एक्सपोजर पे क्लिक करके ब्रश को ले लेंगे, साइज यहाँ से 100 मिलेगा। फोटो को आपको ऐसे जूम करना होगा पूरा, आप जितना जूम हो जाए। जूम कर लेने के बाद आपको अपनी बॉडी को छोड़ के, यानी पूरे बॉडी को छोड़ के बॉडी के साइड साइड से ऐसे इसे ड्रॉ करना होगा। तो मैं फटाफट से पूरे जगह पे ऐसे ड्रॉ कर लेता हूँ। फिर आगे का प्रोसेस गाइज मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कैसे आपको क्या करना है जिससे ये फोटो देखने में पूरा अट्रैक्टिव लगे। हेयर को भी एडिट करने वाले हैं गाइज, और आप अपने हेयर के अंदर टैटू को भी ऐड कर सकते हैं। तो सारी प्रोसेस मैंने बताई है, तो वीडियो को कहीं पर भी स्किप मत कीजिएगा। तो मैं फटाफट से ये कर लेता हूँ।
And on and on we'll go.
Guys आप अपने पूरे बैकग्राउंड पे इसे ऐसे ड्रॉ कर लेने के बाद सिंपल से नीचे साइड में राइट वाले आइकन पे क्लिक करके आप यहाँ से बैक आ जाइएगा। और बैक आते ही गाइज कुछ इस टाइप की फोटो आपकी देखने को मिलेगी। तो गाइज आप सिंपल से क्या कीजिएगा ना, अगेन इसी पेंसिल के आइकन पे क्लिक करके डबल एक्सपोजर के आइकन और प्लस के आइकन पे क्लिक करके यहाँ तो नाम तो सुना ही होगा, इस वाले पीएनजी को लेके ऐसे साइड में इसे लगा देंगे और बीच वाले पे क्लिक करके इसे हम लोग यहाँ से लाइटेन और ऐड भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ से लाइटेन कर देता हूँ और इसे अच्छे तरीके से यहाँ पे सेट करके और राइट क्लिक कर लेता हूँ। और राइट आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो कुछ इस टाइप की फ़ोटो आपकी देखने को मिलेगी मिलेगी। तो सिंपल सा क्या जितना प्रोसेस तो हो चुका है। अब मैं आपको ये बता दूं कि कैसे आप अपने हेयर में ना यहाँ पे टैटू को ऐड कर सकते हैं। तो उसको ऐड करने के लिए इस पेंसिल के आइकन पे क्लिक करना होगा, डबल एक्सपोजर के आइकन और प्लस के आइकन पे क्लिक करके यहाँ से मैं उस ना टैटू को ले लेता हूँ, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा ईजिली। गाइज इसे लेने के बाद ऐसे आप छोटा करके आप अपने हेयर पे इसे अच्छे तरीके से ऐसे सेट कर लीजिएगा। बीच वाले पे क्लिक करके इसे यहाँ से लाइटेन करके राइट क्लिक कर दीजिएगा। और राइट आप क्लिक करते ही कुछ इस टाइप से ये लग गया है। देख सकते हैं यहाँ पे ना फेस स्किन का कलर कुछ और है, टैटू का कुछ कलर और है, तो इसको हम लोग एडजस्ट करने वाले हैं। तो क्या करेंगे, इस डाउनलोड के आइकन पे क्लिक करके इस फोटो को यहाँ से शेयर कर देंगे, जिससे ये फोटो हम लोग की गैलरी में सेव हो जाएगी। तो पेंसिल के आइकन पे गाइस आप क्लिक कीजिएगा, डबल एक्सपोजर प्लस के आइकन, और जिस फोटो को हम लोगों ने शेयर किया है इसे लेने के बाद ऐसे इसे जूम करके जहाँ पे आपका स्किन है, स्किन पे ना आपको ऐसे टैटू को ले आना होगा। लाने के बाद बीच वाले पे क्लिक करके डार्कन करके यहाँ से राइट क्लिक कर देंगे। ऊपर साइड में क्रॉस तीर की आइकन पे क्लिक करेंगे, ब्यूडिट के आइकन, और यहाँ पे डबल एक्सपोजर पे क्लिक करके ब्रश को लेके ना साइज को यहाँ से हंड्रेड कर लेंगे। फोटो को ऐसे आप जूम कर लीजिएगा और केवल टैटू पे इसे चला दीजिएगा और देख सकते हैं हम लोग का स्किन टैटू की कलर मैच हो चुका है। और यहाँ से राइट क्लिक करके आपको यहाँ से बैक आना होगा और बैक आते ही कुछ इस टाइप की कमाल की फ़ोटो आपकी देखने को मिलेगी। तो हेयर को भी हम लोग एडिट कर लेते हैं। तो डाउनलोड के आइकन पे क्लिक करेंगे, शेयर कर देंगे इस फोटो को हम लोग अपने पिक्सार्ट ऐप में। तो लीजिएगा इस फोटो को हम लोग ना पिक्सार्ट में यहाँ से शेयर कर देते हैं। तो पिक्सार्ट में ये फोटो हम लोग का शेयर हो चुका है। तो सिंपल से गाइस नीचे साइड में यहाँ साइड ऐसे साइड में आप स्क्रॉल कीजिएगा और स्क्रॉल करने के बाद ऐड फोटो के आइकन पे क्लिक करना होगा और यहाँ से आपको एक हेयर पीएनजी को ले लेना होगा जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ से आप इजीली उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं फटाफट से उसे ऐड कर लेता हूँ। गाइस लेने के बाद सिंपल से ऐड क्लिक कर देंगे और इसे हम लोग ना ऐसे यहाँ पे आ जाएंगे। यहाँ पे ना फ्लिप रोटेट के आइकन पे क्लिक करके इसे हम लोग अच्छे तरीके से यहाँ से मैं कर देता हूँ। लीजिए गाइस ये हो चुका है। तो फोटो को जूम करके और हेयर को अपने छोटा करके आप अपने हेयर पे इसे अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लीजिएगा, काफ़ी अच्छे से हो जाएगा। तो देख सकते हैं गाइस ये हो चुका है और होने के बाद राइट क्लिक कर देंगे और राइट आप क्लिक करते ही पूरी फोटो आपकी कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगी जो कि काफ़ी औसम एंड फाड़सी दिख रही है। तो इस फोटो को एचडी में सेव करने के लिए डाउनलोड के आइकन पे क्लिक कर देंगे और हम लोग का ये फोटो गैलरी में सेव हो जाएगा। तो I hope guys आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा। तो thanks for watching guys.